हेलो फ्रेंड्स, आईबियस कोचिंग सेंटर बठिंडा मानसा दे यूट्यूब चैनल दे तोड़ा सारा दा स्वागत है आज जैसी लेके आए हैं, पी एस टेट ते सीज़ेट लई चाइल्ड सैकोलोजी दा सेकिंड लेक्चर इस सो पिला दो वीडियो से होर ही है, पहली वीडियो सीगी चाइल्ड सैकोलोजी दे सलेबस दी, जिटेल दे भी सारा सलेबस दस है, बच्चे दी व्रिद्धी, टे बच्चे दविकास चाल्ड ग्रोथ हैं ड्वेल्पेंट तो तुसी वीडियो च अग्गे चलन तो पहला साड़े चैनल सब्सक्राइब करो ते बेल आइकन जुरूर प्रेस करो ताकि अगली वीडियो से नोडिफिकेशन सोड़े फोन ते आ सके नाल दी नाल ए सारी वीडियो थी ये सारे सलेबस थे हैंडिटन नोट्स भी अवेलेबल है गया पंजाबी थे इंगलिश से वीच लेफ्ट साइड थे इंगलिश लिखी होगी ते उधे जमा सामने राइट साइड थे पंजाबी दे वीच एक्स्पेंड किता गया होगा और नोट्स भी तुस्री साठे तो मंगवा सकती है गया आप शुरू करिए साइकिन लेक्चर चाइल्ड साइकोलोजी दा चाइल्ड ग्रोथ एंड ड्वेल्पेंड सब तो बिला डेफिनेशन एंड क्रेक्रेक्रिस्टिक्स ओफ ग्रोथ विकास ती परिबाशा अते गुन ग्रोथ दा मतलब है जी वद्दा ते ड्वेल्पेंड दा मतलब है गया विकास सब तो बिला ग्रोथ दी डेफिनेशन वद्दे दी डेफिनेशन की है ग्रोथ is increase in the size of child और increase in the body parts और increase in weight और height मतलब बच्चे दे अकार विच वद्दा श्रीर दे अंगा विच वद्दा या पार या कद विच वद्दा इन्हों अपके सकते है growth उस्व बाद वद्दे दियां विशेश तामा की हैगिया क्रेक्टर स्टिक्स ओफ ग्रोथ सब तो पहली हैगी है growth is an external process संख्यात्मक या मातरात्मक प्रिकिलिया है उस्सवाद इड़ी बच्चे दी ग्रोथ हैगी यह श्रीर दा वादा हैगी वो निरंतर का आरज नहीं है सारी उमर नहीं चालदा कुछ टाइम बाद बच्चे दी ग्रोथ रुक जान दिये उस्सवाद ग्रोथ डिपेंड्स अपोन मैचुरेशन एंड एज मतलब जड़ा वादा है एहे अपनी उमर ते परिपकता ते दोना ते निर्बर करता है इड़ी जोट ए सिक्वेंशल प्रिकिलिया नहीं हैगी मतलब ग्रोथ दे विच ए चीज नहीं हैगी बच्चे दी ग्रोथ दे विच की एक तो बाद एक स्टेप होगा कोई भी स्टेप पिला हो सक़द है कोई ऑस्वाद हो सक़द rhोynnवा एक करम दे विच daily सिक्वेंस से विच कदे वी ग्रोथ नहीं चल दी ऑस्वाद ग्रोथ इज डिरेक्शन लेस मतलब growth दिशा रहीत है growth दी कोई पक्की direction नहीं है अपने कह सकते एस चीजी growth पेला होगी एस चीजी बाच होगी एदी कोई पक्की direction नहीं है direction less है उस सो बाद एक main point अगला है upper part of body developed earlier than lower part मतलब श्रीर दा उपरला हिस्सा हेटले हिस्से नालो पहला विक्सित होंदा है उस सो बाद निचले दोनों point important है growth and development is from head to toe and it is called cephalocodal मतलब जे श्रीर दा जिडी अपनी growth हैगी है उस सिर्टो लेके जे पैर तक होंदी है ता उस लिक्के दी growth या विकास नू cephalocodal क्या जंद है एक question बहुत वरी paper जाया हुए है Peter दे भी तुसी note down कर सकने हो copy pen of the koli रखो last point है जी growth or development from center of the body to outside और from spinal cord to other parts of body और from internal to external parts is known as proximal distal growth अप पंजाबी जगल करिए श्रीर दे केंदर तो लेके बार तक या अंदर दे हिस्सेयां तो लेके बार दे हिस्सेयां जड़ी growth हो रही है और क्या जंद है जी proximal distal ये वाला point भी बहुत वार question paper दे विच ए point आया हुए है तुसी note down कर सकते हो इस सारे point प्राने question ना तो भी चक्के होई है जो मैं लास्ट वीडियो जो दिस्टा थी गा ये सारे जड़े notes बने है सारी वीडियो बनी है कि कली books से विच्चो नहीं बनी ये पीटेट दे सीटेट दे जिनने असक paper होई है सारे analyze किते गए है उनना तो ये वीडियो जे notes बने है काफी मैनत दे नाल काफी experience दे नाल काफी सालना तो लिख रहे है नोट से ताएं चीज़ा बनिया है गिया चलो जी हुना पगे चल दे है एस तो बाद है जी stages of growth पड़ाव ग्रोथ दे पड़ाव की की है गे बादे दे पड़ाव की की है गे सब तो पहला है जी prenatal stage prenatal दा मतलब की है जी before birth या जनम तो पहला कुछ growth दे पड़ाव है गे जीड़े जनम तो पहला तो start होयां दे इनना ते question आया होया है पर syllabus दे विच दे book दे विच सिरफ postnatal ही लिखे होया है ये वाले ये सुनिच्चे वाले ही लिखे होया syllabus दे विच पर prenatal वाले ये वाले paper चाहे होया है जो मैं ये वी सारे form किते हैं गिए prenatal stage मतलब जनम तो पहला वाली जड़ी stage जाहें ग्रोथ दिया जिले टाइम होंदे जनम तो पहला पन पते है बच्चे दा 9 मन से होंदे 9 मी ने ताइम होंदे है जिन्हों अपपा 2080 दिन भी कह सक दे है चाली अफते भी कह सक दे है ये वीच भी तिन सब स्टेजीज है तिन चोटे पढ़ाव है गे है जनम तो पहला वाली ग्रोथ दे विच कि पहले दिन तो लेके 9 मी ने तक बच्चे दी ग्रोथ किमे किमे होंदी है पहली stage है गी ये जी उस्तो बाद है जी एंब्रियो एंब्रियो की है जी नो अपप पंजाबी जी पुरून भी गया दने है पुरून दी सीमा किनी है जी दो तो लेके 8 अठफते एक slow stage है गी है तो एदे एंड दे विच जदो इस्टेज खतम हों तो पहला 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 बोडी पार्ट स्टार्स डेवलपिंग मतलब श्रीर दे अंग बच्चे दे श्रीरिक अंग बनने शुरू होयां दे एस्टेज कटम होंदे होंदे इंपोर्टेंट पॉइंट है क्वेश्चन आया होए उस्तो बाद है फीटस फीटस आप सारे ने सुनेया होया है पॉइंट स्टेज के नहीं पर फीटस केनने है कीडि पूरून तो अगली स्टेज है ठीक है तो इटीज ए फास्ट ग्रोइंग स्टेज कई पुच्छे हैं दिस अबत पॉस्ट नेटल स्टेज की जनम तो बात दिया ग्रोथ दिया वद्य दिया कीडियां पड़ाव है आप पंजाब बीच कहने है जी शिशु अवस्ता सब तो पहला शिशु अवस्ता जिदा टाइम है जी रो तो तो तिन साल एदे विच बच्चा आप दे सेंसी यूज करना शुरू करदन दे जड़ी अधी सेंसीज हैगी है देखना बोलना ओ सारे बच्चा शुरू करदन दे समझना किसे चीट जानू सेंसीज बच्चे दियां शुरू होयां दिया इनफेंसी देविच ओस्व बाद है चाइल्ड हुड तेन तो बारा साल चाइल्ड हुड नो पंज आप बीच आपके ने बालवस्ता बालवस्ता एदेविच बच्चा कोपरेशन सिंपती किस्प्लें क्रियोसिटी एसारी वेल्यूस बच्चे देन तरह आन लगें दिया जी बालवस्ता देविच बालवस्ता नो गिया अपका दो टाइप देविच दो सब टाइब से विच डिवाइड कर से ने बालवस्ता देगे दो पीरेट दो पड़ाव हो सकते हैं पहली है अर्ली चाइल्ड हुड जी उन्युनू पंजाबी घोक है मुडली बाल वस्ता हना एध गुनक की है इस वस्ता दे इन्हों अपड़ ट्वाइज केने है यह मिलकटींत लाइज इसम इरे ट्वाई इसम पर फिंट लेटर चैल्ड हुड लेटर । छे तो बारा साल। ठीक है, इन्हों पर पिछली बाल अवस्ता कहा अए, पिछली बाल अवस्ता, जिदा कि टाइम है चे तो बारा, पूरी चैल्ड़ूड जीडीगे हैंकि पूरी बाल अवस्ता तिन तो बारा हैं। बच्चा ना था चोटी जान्दे बच्चे जान्दे ना बढ़ जान्दे अड्वाइँ अड़ू सेंस अपकेदर ने कि शोवर वस्ता इदा टाइम है गे बारा तो अठारा साल कि शोवर वस्ता हाना नोट कर सकते हूं औस सबाद जिदा मेन गुन है कि जी ते कोश्चन आये हुए है इन दिस एज प्युबर्टी स्टार्ट्स और बोडी स्टार्ट्स ग्रोइंग लाइक अडर्ट्स एस उमर दे विच जवानि शुरू हो एंदी ये बच्चे ती प्युबर्टी तो मतलो जवानि वाले गुंड बच्चे ज आन लगें दे ते बच्चा दा श्रीर अडल्ट हुड, अडल्ट हुड नू पजाबी जी कहन दिया प्रोड वस्था, प्रोड वस्था दा टाइम है गे जी काफी लंबा टाइम है, अठारा तो लेके साथ साल दिया उमर तक, इन दिस स्टेज, चाइल्ड गेट कम्प्लीट प्रोब्लम सोल्विंग कपैस्टी, एस एज दे विच, बच्चें दे विच, समस्य समादान दी, पूरी काबलियत, पूरी शम्ता आयन दी, अडल्ट हुड दे विच, लास्ट है जी, ओल्ड एज, 60 प्लस, साइकोलोजी दे व सेंस्टिव स्टेज है गी है, स्टेजी जोफ ग्रोथ, तुसी वीडियो ने रोक के किते वी आदा नोट कर सकते, अप चलिये हूं, नेक्स स्लाइट ते, नेक्स स्लाइट है जी, डेवलपमेंट दे बारे, पिछली स्टेज सी गी, अपने पिछली स्लाइट सी गी हां, परानिक पिछली वीडियो चे अपके ग्रोथ दी कल खितीज होना पका विकास सी गल करांगे, तो ग्रोथ होगी इकला वद्दा, श्रीरिक वद्दा, इकोग कोई इंप्रूम्मेंट आना कोई वादा होना शम्ता अगे उना की का माले घ्याओ यह कि वकास का माले श्रीच पाउनना और बोड़ी पाड़ से विच वद नहीं ऑना ılिश्व कैन यह पतशनुन पर सिंपन है उसलlä कर रिख सर sele च continuous and lifelong process, ग्रोध दे विचापा गया से continuous process नहीं हैगा, पर development की ये विकास की ये निरंतर है गया, तो जीवन पर चलनवाली पर किले है, विकास सारी उमर बिच्चे दा चल्दा रेंदा है, सारी उमर आपका कुछ ना कुछ है, सिख दे रहने है, चलो अगला point, ग्रोध सीगी जी ग्रोध अपनी किसी की, ग्रोध सी सिरफ external process, बारी पर किले है, पर development की है, इट इस बोथ internal and external process, एह अंधर उन्नी ते बारी दोनों तरह दी पर किले है गी है, ठीक है जी, उससो बाद, इट इस ए sequential process, ग्रोध चाप गाल किती सी, जीड़ी ग्रोध है गी हो, क्रमवार नहीं है, सीक्वेंस बीच नहीं है, पर development उस उल्ट है, development इसे sequential process, या क्रमवार पर किले है गी है development, ग्रोध चाप गल किती सी, ग्रोध इस directionless, ग्रोध दी को डिरेक्शन नहीं पर, development इस आल्वेज इने specific direction, development बिल्कुल उससो उल्ट जारे है, हर point दे विच, हर गुंदे विच, development क है, एक specific, एक पकी direction दे विच जान दे, एक खास दिशा दे विच जान दे, चलो, उस बर development दे विच आ गया, it could be fast, sometimes or sometimes slow, कीजड़ी विकास है गया, कई वर तेजी नल भी हो सकते है, कई वर slow भी हो सकते, एजी speed कोई fix नहीं हैगी, fast भी हो सकते, किसे time ते, किसे time ते, slow भी हो सकते है, बहुत वरी कोशन आए, seated, peated दे विच, तो सिदीग अले है कि हो सकते है, विकास बिना वद्दे तो हो सकते है, हो सकते है, बच्चे दी श्रीरिक ग्रोथ ना हो रही हो वे, पर वो दा विकास हो रहा है, आव चीज़ा सिख रहा हो वे, यह possible है गया, चलो, उस जी विकास यहां, टाइपस, किसमा, किनने तरह दा विकास हों दे, मेंटर डिवल्पेंट, जीनों मानसिक विकास केंदे है, फिजिकल डिवल्पेंट, जीनों श्रीरिक विकास केंदे है, मोटर डिवल्पेंट, जीनों मोटर विकास करने है, मोटर डिवल्पेंट दा यह उसी नूंग ग्रिप करन, motor विकास, physical विकास ना लिग जुड़ा हुए है, उस वाद है social development, social development है smagic विकास, emotional development, पावनात्मक विकास, language development, पाशा दा विकास, पाशा विकास, ए सारे यह जी विकास यह किसमा, छेद रदा विकास हुंद है, बच्चे दे अंदर, इनसान न दे अंदर किसे भी जीव दे अंदर इच्छे दे च्छे विकास लेके हो या नोट डाम कर सकते हूं एस सो बाद है जी factors influencing development कि बच्चे दे विकास से केड़े केड़े कारक है जड़े प्रबाव पन दे बच्चे दे विकास नो केड़ी केड़ी हैं जड़े प्रबावित कर दिया है कि सब तो पहला है गाजी हैरी डिटी है मतलब कि एजी खांदान नी वंश्वा दया अनुवांशिक्ता अनुवांशिक्ता जमा सही शब दे लई कि जो चीज आपनो अपने पेरेंट सो मिलें जो गुन बच्चे दे माता पीता तो या दा ये चिज़्यां भी विकासनों पर बावित करनेगें इंटेलिजेंस मतलब बुद्धी बुद्धी भी बच्चे दे विकासनों पर बावित कर दिये ए ये अर्थ सनलाइट ये वी बच्चे दे विकासनों पर बावित कर दिये जेंडर बच्चे दा जेंडर की है गये ते स परबावित नहीं करदा, जेंडर दे नाल, बच्चा मेल है गया, फीमेल है, मुंड है के गुडिये, ओ दे नाल, विकास से कोई खास असर नहीं पेंदा, कोई असर नहीं पेंदा, जेंडर दे, जेंडर दा, विकास होते, परबाव नहीं पेंदा, पेपर्च कोशन आया जेंटर दगल नहीं पेंदा बागी छेहों चीज जादा पेंदा है नोट डाउन कर लिए ठीक है यह सारा चेप्टर अपना चाइल्ड ग्रोथ एंड ड्वेल्पेंड दियुत्ते इस सारे पॉइंट प्राने पेप्रान चक्के हो या प्राने पेप्रान चेक करो वधिया पर वीडियो से समझ आ रहा है था वीडियो सी विनाल देखी चलो ठीक है साड़े चैनल सब्सक्राइब जरूर करो तुसी आईबीएस कोचिंग सेंटर बिठिंडा मान साथ नाम तो यूट्यूब चैनल है गया तुसी आईबीएस कोचिंग बिठिंडा लिखाऊंगे यू आईब्यूद संदी कि देखाऊ टो अंपल कर देखाऊंगे विल कैनल सेंट शादूर को हला है कि यजरुब जरूर को